नमस्कार दोस्तों, आज मैं अंकित सिंह और आज का जो मेरा बहुत ही शानदार टॉपिक है, एकदम शानदार गजब, चक्रवृद्धि ब्याज। चक्रवृद्धि ब्याज के क्वेश्चन हम लोग आज सॉल्व करेंगे। आपने बहुत नाम सुना होगा, ब्याज का ब्याज, ब्याज का ब्याज। अरे ब्याज का ब्याज होता क्या है, ब्याज का ब्याज निकालते कैसे? बैंक में देता है ना, बैंक को यदि हम लोग देते हैं पैसा तो भी या लेते हैं तो भी दोनों कंडीशन में ब्याज का ब्याज देता है। गाँव में भी होता है ना, अरे सुने होगा, अरे वो ब्याज का ब्याज लेता है, लेता कि नहीं लेता है। तो ऐसा तो हम लोग उस प्रकार के क्वेश्चन बस सुने थे, आज निकालना भी जानेंगे। जानते हो तो बड़ी अच्छी बात है, नहीं जानते तो और अच्छी बात है, इसको सीखने का नया तरीका से मिलेगा। ठीक है, तो इसको देखिए नया जरूर कुछ मिलेगा आपको। देखो लिखा है पच्चीस सौ रुपये की धनराशि पाँच परसेंट प्रति वर्ष की दर से दो वर्ष बाद चक्रवृद्धि ब्याज और कुल धनराशि क्या होगा। ये सिंपल सा हमारा क्वेश्चन है। तो समझते क्या, जब कोई राशि दी जाती है या ली जाती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मूलधन बोलते हैं। मूलधन इंग्लिश में प्रिंसिपल बोला जाता है। क्या बोला जाता है, प्रिंसिपल। तो हमारा मूलधन कितना रुपया लेन देन किया, पच्चीस सौ रुपये का धनराशि का लेन देन किया है। इस कारण से क्या होता है, मूलधन होता है। तो हम लोग इसको लिख लेते हैं मूलधन, और मूलधन को हम लोग इंग्लिश में प्रिंसिपल बोलते हैं। प्रिंसिपल को पी से लिख देते हैं। कितना रुपया है, पच्चीस सौ रुपये का मूलधन है। पाँच परसेंट मतलब ये क्या है, रेट है, आर से लिखा जाता है दर, पाँच परसेंट। और टाइम भैया है कितना, दो ईयर, मतलब दो वर्ष की बात हो रही है। दो वर्ष बाद कितना चक्रवृद्धि ब्याज होगा। फार्मूला जानते हैं, फार्मूला नहीं जानते तो इधर देखिए फार्मूला, देखिए क्या होता है फार्मूला। यही है, बहुत सारा सिंपल सा है formula, A equal to P one plus R upon hundred पर पावर एन। ये हमारा क्वेश्चन है और इसको हम लोग करते हैं। ये बेसिक फार्मूला है, ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन था और ये हमारा बेसिक फार्मूला, इसके थ्रू हम लोग करेंगे। ए मतलब क्या होता है, अमाउंट होता है, मतलब दो वर्ष बाद, तीन वर्ष बाद, चार वर्ष बाद, जितने वर्ष बाद तुम्हारा कितना रुपया होगा, ये हमारा अमाउंट है। ठीक है, अब हम लोग पी वैल्यू रखते हैं। पी हमारा कितना दिया भैया, बोलो तो बोल बोल, पच्चीस सौ रुपया हमारा पी हो गया। अच्छा, वन प्लस आर हमारा कितना है, पाँच परसेंट, पाँच बट्टे सौ पर पावर टाइम कितना है, ये नहीं यहाँ पर टी कर दो। ओके, टाइम है, ऊपर वाला क्या होता है, टाइम होता है, तो एन की जगह टी रख दो, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, तो हम लोग इसको सॉल्व करते हैं तो पच्चीस सौ और एक कट जाएगा, पाँच एकम पाँच और पाँच दूना दस, तो one plus one upon twenty और पावर का दो। इसको यदि हम लोग सॉल्व करते हैं बीस से कम बीस और एक जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस सौ और इसको हो जाएगा इक्कीस बट्टा बीस का स्क्वायर, इक्कीस बट्टे बीस का स्क्वायर। अब हम लोग इसको खोलते हैं तो पच्चीस सौ गुणा इक्कीस बट्टे बीस और इक्कीस बट्टे बीस, कोई दिक्कत? अच्छा, जीरो से जीरो खत्म, जीरो से जीरो खत्म, बचा कितना, पच्चीस गुणे इक्कीस गुणे इक्कीस बट्टा चार, यही बचा पच्चीस। इसको करते हैं तो चार सौ इकतालीस हो जाएगा अपान चार। हम लोग इसको मल्टीप्लाई करते हैं, गुना कर देते हैं, तो पच्चीस से कम पच्चीस, हाथ में दो, पच्चीस चौका सौ और दो एक सौ, दो दस हासिल, पच्चीस चौका सौ और दस जोड़ेंगे तो एक सौ दस बट्टा चार। हम लोग इसको क्या करते हैं, भाग देते हैं तो चार दूना आठ, तीन बचा चार सत्ते अट्ठाईस, दो बचा चार पच्चे बीस और चार छक्के चौबीस, चार दूना आठ, चार पच्चे बीस, ये हमारा टोटल रुपया अमाउंट हुआ। अमाउंट मतलब दो वर्ष बाद कितना होगा, सत्ताईस सौ छप्पन रुपया पच्चीस पैसा। ये हमारा दो वर्ष बाद इतनी धनराशि होगी, पाँच परसेंट की चक्रवृद्धि ब्याज की दर से इतना रुपया वापस मिलेगा। तो पूछ रहा है कितना चक्रवृद्धि ब्याज होगा, तो मैंने दिया क्या था उसको माइनस कर दो। दिया कितना था, पच्चीस सौ रुपया दिया था, इसको मैंने क्या कर दिया, माइनस कर दिया, बचा क्या पच्चीस और छः पाँच सात में पाँच दो, ये हमारा क्या होगा, इसी को बोलते हैं compound interest. चक्रवृद्धि ब्याज कितना मुनाफा हुआ तुमको, दो सौ छप्पन रुपये पच्चीस पैसा तुमको चक्रवृद्धि ब्याज मिलती है। तो ये था compound interest, ये था हमारा अमाउंट, मतलब दो वर्ष बाद कितना वापस होगा ये चीज था। प्रिंसिपल मैंने दिया कितना था, पच्चीस सौ रुपये, जिसको दिया जाता है प्रिंसिपल होता है, मूलधन होता है, जो दो वर्ष बाद, तीन वर्ष बाद, चार वर्ष बाद मिलती है अमाउंट होता है, कुल धनराशि होता है, और जो मुनाफा होता है वही होता है चक्रवृद्धि ब्याज। ठीक है, बात तो समझ आ रही है। ठीक है दोस्तों, अगर समझ आया होगा फार्मूला और बेसिक कंसेप्ट सब चीजें, मैं ऐसे ही हर प्रकार के क्वेश्चन में चक्रवृद्धि ब्याज के आपको आपके लाऊंगा और कठिन से कठिन क्वेश्चन को आप लोग यू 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 कर जाएंगे।